हेलो फ्रेंड्स, क्या इस मिठाई को देखकर आपको लग रहा है कि ये मिठाई बिना मावा, बिना चाशनी, बिना मिल्क पाउडर, बिना कंडेंस्ड मिल्क के 15 मिनट में बनने वाली मिठाई घर पर झटपट तरीके से तैयार की है? अब आप सोच रहे होंगे कि ये मिठाई कैसे बनेगी, बस यही सीक्रेट मैं आपको बताने वाली हूँ। बाजार से भी ज़्यादा यम्मी टेस्टी मिठाई आज हम बनाएंगे ओरियो बिस्किट से, वो भी मात्र 15 मिनट में। लेकिन इसके लिए आपको मेरी वीडियो एंड तक देखनी होगी। घर के बच्चे हो या बड़े हो या मेहमान हो, सभी इस मिठाई को एंजॉय करेंगे। चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। आज हम बनाएंगे रोल डिलाइट, वो भी हम बनाएंगे ओरियो बिस्किट से। मैंने यहाँ लिए हैं ओरियो बिस्किट। 10 रुपए वाले जो ओरियो बिस्किट होते हैं ना, वो मैंने 8 पैकेट लिए हैं। हमें ओरियो बिस्किट का वनीला फ्लेवर यूज़ करना है। सभी बिस्किट को खोलेंगे। अब हम इसकी क्रीम को निकालेंगे। बहुत ही इजीली ये निकल जाती है। इस तरीके से अलग करेंगे। बच्चों को मत दिखाइएगा, वरना मिठाई बनाते बनाते सारी क्रीम चट हो जाएगी। ये लीजिए, मैंने सारे बिस्किट्स और क्रीम अलग कर लिए हैं। सबसे पहले हम बिस्किट का फाइन पाउडर बनाएंगे। मिक्सर जार में सभी बिस्किट को तोड़कर डालेंगे और एकदम फाइन पाउडर बनाएंगे। ये लीजिए, फाइन पाउडर तैयार हो गया है। इसे बाउल में निकालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे 5 टेबलस्पून दूध। दूध जो मलाईदार होता है, रूम टेम्परेचर वाला होता है, वही हम यूज़ करेंगे। हमें दूध के साथ इसकी मलाई भी डालनी है। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो आप लीजिए 2 बड़े चम्मच बटर और उसको पिघलाकर दूध में अच्छे से मिक्स कर दें और बटर वाला दूध इस ओरियो के मिक्सचर में डाल सकते हैं। अब हम मलाई वाले दूध को ओरियो के मिक्स में थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और स्मूथ डो तैयार करेंगे। बहुत ही इजी है इसे बनाना और ये खाने में तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। ओरियो का डो आप देख रहे हैं कितना शाइनी शाइनी लग रहा है। ये देखिए, मैं थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर डो तैयार कर रही हूँ। ये देखिए, सारा दूध यूज़ नहीं हुआ है, थोड़ा दूध बच गया है, तो आप उसी हिसाब से दूध डालिएगा थोड़ा-थोड़ा करके, जिससे कि डो तैयार हो जाए। अच्छे से प्रेस करते हुए डो तैयार करेंगे। ये देखिए, डो अच्छे से तैयार हो गया है। हमारी जो ओरियो क्रीम है, इसमें डालेंगे 2 टेबलस्पून बारीक कटे काजू, 2 टेबलस्पून कटे बादाम, 2 टेबलस्पून पिस्ता डालेंगे। साथ में डालेंगे आधा कप नारियल का बुरादा। नारियल का बुरादा डालने से मिठाई में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। अब हम डालेंगे 1 टेबलस्पून केसर वाला दूध। गरम दूध में केसर को पहले ही भिगो दिया था। केसर का दूध डालने से मिठाई में खुशबू बहुत बढ़िया आती है और कलर भी बहुत ही बढ़िया आता है। अब हम इसमें अच्छा कलर देने के लिए डालेंगे 1 पिंच केसरी फूड कलर। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, वरना स्किप कर सकते हैं। सभी चीज़ों को क्रीम के साथ बढ़िया से मिक्स करेंगे।
यहाँ पर चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बिस्किट तो वैसे भी मीठे होते हैं। अगर आपको क्रीम ज़्यादा चिपचिपी लगे तो आप नारियल का बुरादा थोड़ा और डाल सकते हैं, या फिर आपको क्रीम ज़्यादा ड्राई लग रही है तो आप एक टेबल स्पून दूध डाल सकते हैं। लीजिए, हमारी दोनों चीज़ें बिल्कुल तैयार हैं। ये रहा ओरियो का डो और ये रहा क्रीम का डो। अब गैस पर रखेंगे पैन और लो फ्लेम पर हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून खसखस और अच्छे से रोस्ट करेंगे। खसखस बहुत ही हेल्दी होती है, टेस्टी होती है। इससे मिठाई बहुत ही सुंदर लगती है। बिल्कुल लो फ्लेम पर ड्राई रोस्ट करेंगे। ये देखिए, खसखस हल्की सी गोल्डन हो गई है, रोस्ट हो गई है। गैस को करेंगे बंद और इसे ठंडा करेंगे। अब हम क्रीम को लंबा लंबा रोल करेंगे, हल्के हाथों से प्रेस करते जाएंगे और रोल करते जाएंगे। लंबा रोल तैयार करेंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाएंगे। ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। क्रीम में कोकोनट, ड्राई फ्रूट डाले हैं, मज़ा ही आ जाएगा ये मिठाई खाने में। अब हम लेंगे फॉइल पेपर। अगर आपके पास फॉइल पेपर नहीं है तो आप प्लास्टिक की शीट ले सकते हैं या फिर बटर पेपर भी ले सकते हैं। फॉइल को हल्का सा घी से ग्रीस करेंगे। अब हम लेंगे ओरियो बिस्किट वाला डो और धीरे-धीरे इसे फैलाएंगे और इसको मीडियम थिकनेस का बेलेंगे। इस तरीके से डो को फैलाते जाएंगे। ये मत सोचिएगा कि क्रैक आ रहे हैं, ये सब ठीक हो जाएंगे। थोड़ा फैलाने के बाद दूसरा फॉइल पेपर लेकर इसके ऊपर रखेंगे और बेलन से हल्के हाथों से बेलते जाएंगे। इस तरीके से डो को फैलाते जाएंगे और अब हल्के हाथों से प्रेस करेंगे। ये देखिए, परफेक्ट ओरियो के डो को स्क्वायर शेप में बेलकर तैयार कर लिया है। इस तरीके से मीडियम शेप का रखना है, ना ज़्यादा पतला ना बहुत ज़्यादा मोटा। अब हम इसमें केसरिया रोल रखेंगे। धीरे धीरे फॉइल की मदद से स्लोली टाइटली इसके ऊपर रोल को प्रेस करते जाएंगे, जैसे मैं कर रही हूँ। थोड़ा बेलेंगे, थोड़ा बढ़ाएंगे, फॉइल को पीछे की ओर खींचेंगे, फिर थोड़ा सा रोल बढ़ाएंगे। इसकी शेप देखिए, इसको शेप दीजिए और फिर से फॉइल को पीछे करेंगे। ऐसा करते हुए फॉइल को पैक करेंगे, साइड से दबाते हुए हम इसे दो घंटे के लिए फ्रीज में सेट करेंगे। दो घंटे हो गए हैं, रोल को बाहर निकाल लिया है। इसे चेक करते हैं। रोल के ऊपर से फॉइल को हटाएंगे। ये देखिए, रोल बनकर तैयार हो गया है। इसको कट करेंगे। पहले इसको फिनिशिंग लुक देंगे, साइडों से थोड़ा-थोड़ा निकाल देंगे। अब कट करने से पहले हमने जो खसखस को फ्राई किया था उसे जो है चॉपर बोर्ड पर फैलाएंगे और रोल को धीरे-धीरे इसके ऊपर रोल करेंगे इस तरीके से।
इस तरह से खसखस इसके चारों तरफ लग जाएगी। और लीजिए, पूरे रोल को खसखस से कवर कर दिया है। रोल को देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। अब इसको हम कट करेंगे। कोई बोल सकता है ये ओरियो बिस्किट से बनाई हुई मिठाई है। सभी पीसेस को कट करेंगे। लीजिए, तैयार है झटपट बनने वाली सुपर टेस्टी रोल डिलाइट। बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है। बच्चे हो या बड़े या फिर मेहमान, इसे खाकर कोई बता ही नहीं सकता कि ये ओरियो से बनी है। और इसे खाने के बाद सब आपकी तारीफ ही करेंगे। जल्दी से जाइए और आज ही इसे बनाइए। अपने बच्चों और फैमिली के साथ एंजॉय करिए और कमेंट में मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। जल्दी मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।